वेलकम टू जू हीज केट्स कॉर्णर बच्चो आजम सीखेंगे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द जिसके अंदर प्रशंसा किये जाने की योगेत नहो उसे अप्रशस्त कहते हैं हम विक्रेट शब्द को अप ब्रणश शब्द भी कहते हैं जिसका वद करना अनुचित हो उसको हम अपध्धे कहते हैं जो दूसरों से सम्मंधित न हो उसको हम अनन्ने कहते हैं वह जिसके उपर हमला किया गया हो हम उसको अकरांत कहते हैं जिसे इंद्रियों से अनुभव न किया जा सके उसे हम अती इंद्रिय कहते हैं जिस वस्त्र को पहना नहीं गया हो उसे क्या कहते हैं अप्रहत सही कहा जिस पर विजय प्राप नहीं की जा सके उसे क्या कहते हैं अजे सही कहा दूसरी उपाय से रहित उसको क्या कहते हैं अनन्य उपाय एकदम सही तो बच्चो अब बताओ जिसको थोड़ा ग्यान हो हम उसे क्या कहते हैं अलपग्या एकदम सही जिसका चिंतन न किया जा सके उसे हम क्या कहते हैं अचिंते साब बाश तो अब बताओ जिसमें कुछ भी ग्यान हो हम उसे क्या कहते हैं अग्या बिल्कुल सही कहा जिसका विभाजन न किया गया हो, हम उसे क्या कहेंगे? अविभक्त से एकदम सही कहा जो पान न की जा सकी, हम उसे क्या कहेंगे? अपेई एकदम सही कहा जो प्रतिभाहिन हो, उसे हम क्या कहते हैं? प्रतिभा हिन सही कहा बच्चो अब बताओ जो समस्त लोग से भी अलग होता है हम उसे क्या कहते हैं अलोग एक जिसकी मिर्तिव नहो हम उसे क्या कहते हैं अमर एकदम सही शाबाश जो सर्वर प्रतिव गीना जाता हो उसको क्या कहते हैं अग्रगन्ने सही अब बताओ जो समान नहो हम उसे क्या कहते हैं असम एकदम सही कहा आरंब से अंतक उसको हम क्या कहते हैं आदो पांथ सही सिर से लेकर पैरो तक हम उसको क्या कहते हैं आपदमस तक एकदम सही कहा इतिहास से सम्बंदेत ज्यान रखने वाला उसे हम क्या कहते हैं इतिहास सग्य नया बनाने का कार्य इसको हम क्या कहेंगे आधुने की करण सही कहा जो इंद्र परविजय प्राप्त कर चुका हो हम उसे क्या कहते हैं इंद्रजीत सही कहा जिसका सम्बंद आत्मा से हो उसको हम क्या कहेंगे आध्यात्मिक एकदम सही बहुत अच्छे केवल इसी लोग से सम्बंदेत हम इसको क्या कहेंगे इहलोकेक सही कहा क्रिपा के कारण संतोष धारण के हुए हम उसको क्या कहेंगे क्रितार्थ सही जिसके उपर किसी का उपकार हो हम उपकरेत एकदम सही कहा बच्चो तो बच्चो अब बताओ वित समभन्दी को हम क्या कहते हैं वित्य एकदम सही बच्चों साबाश ऐसी जमीन जो उत्पादक हो उसको क्या कहेंगे उर्वरा सही कहा अब बताओ ऐसा पुष जुक अभी विक्सित न हुआ हो उसको क्या कहेंगे कली जिसका जन अच्छे कुल में हुआ हो उसको हम क्या कहेंगे कुलेन एकदम सही सूरज के उद्य होने का इस्थान उसको हम क्या कहेंगे उद्याचल सही बनावटी रूप में पैदाश उसको हम क्या कहेंगे क्रेत्रेम सही कहा बच्चों सौन्दर ये युक्त लंबे केशों से युक्त नारी उसको हम क्या कहेंगे केशिनी सही कहा अब बताओ कार्यों में सलंगन रहने वाला उसको हम क्या कहते हैं करमाट जो किसी अच्छे एवं बुरे कार्य का वरणन करता हो उसे क्या कहेंगे आलोचक सही वह चीज जिसकी चाह हो उसको हम क्या कहेंगे इच्छित साब बाश वह हैं जमीन जिसमें कुछ भी पैदा न हो उसको हम क्या कहेंगे ओ सर बहुत अच्छे बुली स्केट्स कॉर्णर को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना बूले आपका धन्यवाद